गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम पठन अभियान gatividhi patrak नंबर 26 लाए हैं, जो कि class six, seventh and eighth तीनों क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। डेट है जिसकी 17 February 2022। आप अपना नेम एंड अपनी क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। तो यहाँ पे आपको कहानी को ध्यान से पढ़ना है और नीचे दी गई गतिविधि को पूरा करना है। तो कहानी पढ़ते हैं। सबसे पहले, किसी घने जंगल में गिद्धों का एक झुंड रहता है। गिद्ध आपको पता है जो उड़ने वाले पक्षी होते हैं। उनका पूरा झुंड एक साथ उड़ान भरता है और साथ में ही शिकार करता है। एक बार वो सभी उड़ते हैं, उड़ते उड़ते किसी टापू पर पहुँच गए। टापू क्या होता है? आइलैंड होता है, जो चारों तरफ पानी से घिरा होता है। वहाँ बहुत सी मछलियाँ और मेंढक रहते थे। उन्हें वह टापू बहुत अच्छा लगा, क्योंकि खाने पीने और रहन सहन की सारी सुविधाएँ उस टापू पर मौजूद थी, क्योंकि मछली वो खाते थे और वो भी वहाँ पे थी। तो सभी गिद्ध उसी टापू पर रहने लगे। अब उन्हें शिकार के लिए कहीं जाना नहीं पड़ता। सभी बिना मेहनत किसी मेहनत के भरपेट भोजन करते और उस टापू पर आलस से जीवन जीने लगे। जस्ट लाइक ऐसे सोते सोते जीवन जीने लगे। उसी झुंड में एक बूढ़ा गिद्ध भी रहता था। अपने साथियों की आलस भरी दशा देखकर उसे चिंता होने लगी। वह गिद्धों को कई बार चेतावनी देता कि मित्रों, हमें फिर से शिकार के लिए उड़ान भरनी चाहिए, ताकि हम अपनी शिकार करने की कला को भी मजबूत बनाए रख सकें। अगर ऐसी आलस करेंगे तो एक दिन हम शिकार करना तक भूल जाएँगे, इसलिए हमें जल्द ही पुराने जंगल में वापस जाना चाहिए। तो उस बूढ़े गिद्ध की सलाह सुनकर सभी गिद्ध हंसने लगे और ये कहकर मजाक उड़ाने लगे कि हमें आरामदायक जीवन छोड़कर जा, जा, जाने की सलाह दे रहे हैं। इस प्रकार शेष गिद्धों के झुंड ने उस टापू को जाने से मना कर दिया, यानी कुछ ने मना कर दिया। इसके बाद भी वह बूढ़ा गिद्ध जो था वह अकेले ही वापस जंगल में लौट गया। कुछ दिनों के बाद उस बूढ़े गिद्ध ने सोचा कि बहुत समय हो गया, चलो उस टापू पर चलता हूँ, वहाँ पर अपने साथियों को मिलकर आता हूँ। वह बूढ़ा गिद्ध जैसे ही टापू पर पहुँचा, वहाँ की दशा देखकर वह हैरान रह गया। वहाँ का दृश्य बहुत भयावह था। उस टापू पर मौजूद सभी गिद्ध मर गए थे। वहाँ पर सिर्फ उनकी लाशें ही पड़ी थी। तभी उस कोने में घायल गिद्ध दिखाई दिया। वह उसके पास गया और कहा, वहाँ की दशा के बारे में पूछा तो उसने बताया कि पहले तो हम बिना मेहनत के भरपेट भोजन करते थे रहे, किंतु समय बीतने के साथ इस टापू पर मछली और मेंढक कम होने लगे। धीरे धीरे वह हम भोजन समाप्त हो गया, क्योंकि हमें बहुत समय से ऊंचा उड़ने का अभ्यास नहीं रहा तो हम शिकार करना भी भूल गए। इस प्रकार भूख से हम एक एक कर कर मरने लगे। और उस घायल गिद्ध की बात सुनकर उस बूढ़े गिद्ध को बहुत दुख हुआ। निराश बूढ़ा गिद्ध वापस अपने जंगल में चला गया। तो यहाँ पे उसने एडवाइस दी थी, पर किसी ने उसकी सुनी नहीं, सब उसका मजाक उड़ाने लगे और वो बाकी सभी लास्ट में मर गए।
अपनी दी गई कहानी को जिन शब्दों को पढ़ने अर्थ समझने में कठिनाई महसूस हुई, उनकी सूची बनाकर अपने घर के सदस्यों से उसका उच्चारण सीखिए और अभ्यास कीजिए। तो कुछ ही वर्ड्स हैं जैसे झुंड यानी समूह, चेतावनी यानी सावधानी देना, दृश्य यानी जो देखने में आ सके या दिखाई दे सके, भयावह यानी डरावना, लाशें यानी मरा हुआ शरीर। दूसरा प्रश्न है, यदि आपको बूढ़े गिद्ध से कुछ सवाल पूछना हो तो आप क्या पूछते हो और बूढ़ा गिद्ध उन प्रश्नों के क्या उत्तर देता है? कोई तीन सवाल बनाइए और उनका उत्तर भी लिखना है आपको। तो हम बनाते हैं इसमें, यदि मुझे बूढ़े गिद्ध से सवाल पूछने होते तो मैं पहले पूछती, ऊंचाई से धरती कैसी दिखती है? ऊंचाई से धरती अत्यधिक सुंदर दिखती है, मैं वो कहता। आपको ऊंचाई से डर नहीं लगता? मैं पूछती तो वो कहता नहीं, मुझे ऊंचाई से डर नहीं लगता, बल्कि मुझे उड़ना बहुत अच्छा लगता है। फिर मैं पूछती क्या आप मेरे मित्र बनोगे? तो वो कहता हाँ, मैं आपका मित्र बनूँगा। नेक्स्ट है तीसरा प्रश्न, बूढ़े गिद्ध की किन्हीं तीन विशेषताओं के बारे में लिखिए। तो बूढ़े गिद्ध की तीन विशेषता, वह बहुत मेहनती था, उसे बहुत अनुभव भी था, वह बहुत साहसी और अक्लमंद भी था। चौथा प्रश्न है, इस कहानी से आपने क्या सीखा, अपने शब्दों में उत्तर लिखिए। तो इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि कितनी भी असुविधा हो, कितनी भी सुविधा हमें मिले, पर हमें मेहनत करते रहना चाहिए, क्योंकि वो सुविधाएँ एक मात्र एक दिन मात्र होती है। हमें अपनी मेहनत करेंगे तो हमारा हम अपनी लाइफ टाइम खुश रहेंगे। तो हमें मेहनत करना कभी नहीं छोड़ना चाहिए और जितनी सुविधाएँ उनमें एडजस्ट नहीं करना चाहिए या उनमें संतुष्ट नहीं होना चाहिए। तो ये थी आपकी आज की worksheet. आई होप आपको अच्छे से worksheet समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching, bye bye guys.